मैं पवन जैन परधान स्री दिगंबर जैन मंदिर कैथवाड़ा हमारे यहाँ भव्वे पंच कल्यानक स्री नेमिनाद भगवान का होने जा रहा है जिसमें पावन सानिद्ध्य है मंतरी श्री दिगंबर जैन मंदिर कैथवाड़ा जैन समाच जैसा कि हमारे परधान जी ने बताया कि हमारे यहाँ पंच क्रैनक का महामोत सब आरम होने जा रहा है 23 मार्च 2022 से 28 मार्च 2022 तक मैं मंतरी कैथवाड़ा जैन समाच से आप से विनम निवेदन करता हूँ कि भारी से भारी संख्या में आप सादर आमंतरी हैं और हमारे पंच क्रैनक की शोभा आपके आगमन से बढ़ेगी ना की पंच क्रैनक से आप आएंगे ये हमारे लिए अती अती उत्तम विशे है आप जरूर आएं और हमारे पंच क्रैनक की शोभा ना है और गुप्ति सागर जी महाराज का विशेश आशिवाद है कि जो भी इस पंच क्रैनक में सहिया भागी बनेगा आएगा और अपना पुन्यार जिन करेगा वे सदा सदा पुन्ये का भागी बनेगा धन्यवाद सभी महानुभाव को साधा जैजन मैं विरिंदा कुमार जैन मामंत्री दिगंबा जैन समाज कैथवाड़ा मैं शबी सुरोताओं से सभी महानुभाव से अनुरोद कलता हूँ कि हमारे दिगंबा जैन मंदिर कैथवाड़ा के भविय पंच क्रैनक 23 मार्च 2022 से 28 मार्च 2022 को जो भवय रूप्षय मना रहे हैं जिसमें कवी शम्मेलन रुपेश नाइट और भवय और भी बहुत से संस्क्रतिक कारिक्रम होंगे और मैं सभी समाज से जहां भी हमारी आवाज जा रही है उनसे अनुरत करता हूँ कि पंच्यानक में जरूर आए और यदि किसी की भी के लिए आप सब आमंतित हैं माजे कुमार जन को सद्यक्स सिल्धि कामल जैन मंदिर केतवल आप से अपील करता हूँ कि प्रदां जी के कहे अनुसार इस महा मोहसम में पंच्क कल्यानक पर दिश्टा मोहसम में अधिक से अधिक संख्यों में भाग अग लें और हमारा मंदिर बहुत ही पुराना है और पहली बार पंचकर लियानक हमारे मंदिर का होगा जो सन 1908 में जिसकी स्थापना हुई थी तो इसको अधिक से अधिक धरम लाब ले आकर यहां पर हमारा जो पंचकर लियानक है और यह लाइव नमोकार मंदिर के चैनल के माध्यम से भाई राहूल जैन जो लगे में हैं पूरे हरलो इलाश के जाथ हमारे साथ उनका भी स्वागत है बाकी आप सब आईए हम आपकी अपेक्शन जार कर रहे हैं और हमारे यहां पात्रों का चैन हो चुका है और कुछ पात्र बाकी हैं जो भी भाई जिस भी रूप में सहयो करना चाहे पात्र में सामगरी में भोजन शाला में जिस तरह से भी जो भी सहयो होगा वो हमें गौर आएवे सभी भक्तों को ठैरने की विवस्ता, भोजन की विवस्ता सबका प्रबंद किया जाएगा नी सुंकोच हमारे यहां आकर धर्म लाब ले